Hello friends, welcome back to positiveapproach. This is Nitesh Bhardwaj. कैसे हो आप? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज जो है हम probability के कुछ न्यूमेरिकल्स करेंगे। इन सब न्यूमेरिकल को करके जो है आपको बहुत क्लियरिटी मिलेगी probability वाले टॉपिक में। आइए तो शुरू करते हैं। देखिए पहला क्या न्यूमेरिकल है। पहला न्यूमेरिकल बोलता है three coins are tossed once, find the probability of getting three head, three tail, two head, exactly two head, at least two head, at most two head, at most two tail and no head. तो यहाँ पर जो है मैंने सारे ही पॉसिबल जो चीज है वो ले ली है। आइए तो देखते हैं क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। देखिए पहला क्वेश्चन बोलता है कि थ्री कॉइन्स आर टॉस्ड। सबसे पहले तो हमें सैंपल स्पेस निकालना है, ठीक है। सैंपल स्पेस निकालने के लिए मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी कि कैसे जो हम सैंपल स्पेस निकाल सकते हैं। अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियो नहीं देखी तो मैं फिर से आपको बता देता हूं। हमें जो है ये बोल रहा है कि तीन कॉइन टॉस करना है। इसका क्या मतलब हुआ कि एक कॉइन को तीन बार टॉस किया गया, ठीक है। तो एक बार हेड आएगा, दूसरी बार टेल आएगा। सेकंड टाइम फिर से हमने किया तो हेड टेल आएगा, यहां पर भी हेड टेल आएगा, ठीक है। यहां पर हेड टेल, अब तीसरी बार किया, ठीक है। यह ट्रिक जो है मैंने आपको अपनी पहली वीडियो में बताई हुई है। तो इसका सैंपल स्पेस क्या हुआ देखिए अब, head head head, head head tail, head tail head, head tail tail, उसके बाद tail head head, tail head head, tail head tail, tail tail head and last में टेल टेल टेल, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आपको सैंपल स्पेस को याद रखने में जो है क्रैमिंग नहीं करनी पड़ती, बिल्कुल आसान तरीके से जो है हमारा सैंपल स्पेस निकल जाता है, ठीक है। अब देखिए अब क्वेश्चन क्या बोलता है कि हमें probability निकालनी है थ्री हेड की, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, मैं कोई ज्यादा फॉर्मेलिटी नहीं करूंगा लिख के, मेरा एक मकसद है कि आपको जो है समझ आनी चाहिए। तो जैसे ए बी सी डी लिखा है, मैं इसी तरीके से उनकी probability लिखता जाऊंगा। जैसे probability ऑफ ए, ठीक है, पी ऑफ ए का मतलब है यहां पर कि probability ऑफ थ्री हेड। देखिए तीन हेड कितने हैं हमारे पास, सिर्फ एक ही तीन हेड है, और टोटल कितने हैं one two three four five six seven eight, तो वन बाय एट, ठीक है। दूसरा क्या बोल रहा है कि two head, probability of B क्या है, टू हेड, कि दो हेड होने चाहिए। देखिए कितना है, एक ये, दूसरा ये, तीसरा ये, तीन है हमारे पास, एक दो और तीन, तो कितना आ गया three by eight, probability of two head. उसके बाद है एटलीस्ट टू हेड, probability of C क्या है, सी इवेंट है at least of two head. At least का मतलब होता है कम से कम दो हेड होनी चाहिए, ज्यादा से ज्यादा जितने मर्जी हो जाए। तो कितना है देखिए, एक दो तीन और एक चार, फोर डिवाइडेड बाय एट। यहाँ पर क्या पूछा गया था, एटलीस्ट टू हेड, कि दो हेड तो कम से कम होने ही चाहिए, ज्यादा से ज्यादा जितने मर्जी हो जाए। तो ज्यादा से ज्यादा यहाँ पर कितने हेड हैं, तीन हेड है, वो है एक, तो मतलब तीन और एक चार, which is equal to one by two. आगे देखिए ऑप्शन डी क्या है, at most two head. Option D क्या है, at most two head. At most two head का क्या मतलब होता है कि जो है ज्यादा से ज्यादा दो होने चाहिए, कम से कम कोई भी ना हो। एट मोस्ट टू हेड की ज्यादा से ज्यादा जो है दो होने चाहिए। तो देखिए एक दो तीन चार पांच छह और ये सात, तो कितना आ गया सेवन डिवाइडेड बाय एट। क्योंकि हमसे क्या पूछा गया, at most two head. At most two head का मतलब है कि ज्यादा से ज्यादा दो होने चाहिए, कम से कम एक भी ना हो, यानी एक भी हो सकता है या तो हेड हो ही ना। तो देखिए यहाँ पर दो हेड है, यहाँ पर दो है, यहाँ पर एक है, दो एक एक और यहाँ पर कोई भी नहीं, तो कितने हो गए ये सात हो गए। ठीक है, आई होप ये इन इवेंट्स की probability का आपको पता लग गया होगा। आगे देखिए probability of event E, E क्या बोल रहा है कि नो हेड, कोई भी हेड नहीं है। तो इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ कि कोई भी हेड नहीं है तो क्या है, टेल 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 है। ठीक है, बाकी सब में तो देखिए हेड है, यहाँ पर हेड है, यहाँ पर भी है, यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, हर एक में हेड है सिवाय इसके टेल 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 के। तो नो हेड का मतलब हुआ सिर्फ टेल है। तो टेल कितनी है यहाँ पर, one divided by eight, triple tail है यहाँ पर, तो वन डिवाइडेड बाय एट। ठीक है, आगे देखिए three tail, probability of event F क्या है, probability of three tail, three tail कितनी है, वन, वन डिवाइडेड बाय एट। आगे वाले का क्या होगा, exactly two head, exactly two head चाहिए हमें। क्या पूछा गया है कि एग्जैक्टली टू हेड, सिर्फ दो हेड होने चाहिए, एक दो तीन, तो कितने हैं हमारे पास, तीन। एग्जैक्टली टू हेड बोला गया है, तो देखिए एक दो और ये तीन, तो एग्जैक्टली टू हेड है यहां पर। ठीक है, अब यहां पर देखिए आप, यहां पर जैसे हमें बोला गया था टू हेड, ठीक है, यह भी सेम हुआ कि दो हेड है, एक दो तीन, यहां पर है एग्जैक्टली टू हेड, तो इसका क्या मतलब है, इसका एक ही मतलब हो गया। ठीक है, उसके बाद चलते हैं probability of H, no tails, कि कोई भी टेल नहीं होनी चाहिए। तो इसका क्या मतलब हुआ, अगर कोई भी टेल नहीं है तो उसका मतलब हुआ कि सिर्फ हेड है, सिर्फ हेड है तो हेड की probability वन बाय एट होगी। ठीक है, उसके बाद आगे चलिए, At most two tail. At most two tail का क्या मतलब हुआ? एट मोस्ट टू टेल का मतलब हुआ कि ज्यादा से ज्यादा दो टेल्स होनी चाहिए, कम से कम एक भी टेल ना हो। तो कितना है देखिए, ज्यादा से ज्यादा दो टेल होनी चाहिए, एक दो, यहाँ पर एक टेल ये भी होगा, तीन चार पांच छह, और यहाँ पर टेल बिल्कुल भी नहीं है तो ये भी हो गया एक, तो क्या हो गया seven divided by eight. At most two tail का क्या मतलब हुआ, सेवन डिवाइडेड बाय एट। तो इस तरीके से जो है आपने देखा कि इन सभी इवेंट की probability कैसे निकलेगी, बिल्कुल इजी है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं और देखते हैं कि कैसे जो है क्वेश्चन सॉल्व होगा। क्वेश्चन क्या बोलता है देखिए, question number two, if E and F are the event such that probability of E given है one by four, probability of F भी गिवन है one by two and probability of E and F, and का क्या मतलब होता है इंटरसेक्शन। ठीक है, probability of E and F is equal to one by eight. ठीक है, क्या पूछा गया है, फाइंड probability ऑफ ई और एफ, ध्यान दीजिएगा और एफ। इसका क्या मतलब हुआ, probability of E union F हमें निकालना है, और दूसरा probability of not E, not E का मतलब ई डैश एंड, एंड का मतलब intersection not F, not F, F dash. ठीक है, तो ये दो प्रोबेबिलिटीज हमें निकालनी है। सबसे पहले लगाइए पी ई यूनियन एफ का फॉर्मूला लगाइए, which is equal to P of A plus P of B minus P of A intersection B. बिल्कुल इजी है। ठीक है, पी ऑफ ए कितना है हमारे पास one by four, P of B कितना है one by two minus P of A intersection F कितना है वन बाय एट, एलसीएम कितना आ गया एट, फोर टू जार एट, टू फोर जार eight minus one, which is equal to four five six minus one five divided by eight. तो पी ई यूनियन एफ कितना आ गया हमारे पास फाइव ओवर एट। अब हमसे दूसरे में पूछा गया है कि P E intersection F complement, हमें पता है डिमॉर्गन लॉज हमने पढ़े हैं, अगर आपको नहीं पता तो इस फॉर्मूला को अभी नोट डाउन कर लीजिए। E dash intersection F dash ये होता है ई यूनियन एफ डैश। ठीक है, अब यहां पर देखिए probability लगाइए, E dash intersection F dash, इसे हम लिख सकते हैं probability of E union F dash. इसका क्या मतलब हुआ, एफ डैश का मतलब कि ई यूनियन एफ कॉम्प्लीमेंट है। ठीक है, which is equal to one minus P of E union F.
ठीक है, अब ई यूनियन एफ हमने निकाला हुआ है तो कितना आ गया, one minus five divide by eight which is equal to eight minus five divide by eight which is equal to three by eight. I hope question आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कैसे हमने किया। बस यहाँ पर ये चीज आपको बताने वाली थी जो मैंने आपको बता दी, ये फॉर्मूलाज मैंने आपको बता दिए। क्वेश्चन बिल्कुल इजी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। probability एक बहुत ही आसान टॉपिक है लेकिन उतना ही टिपिकल है, बस आपको इसकी थोड़ी सी जो है समझ आनी चाहिए। एक बार समझ आ गई फिर आपसे जैसा मर्जी क्वेश्चन पूछ लिया जाए। अब क्वेश्चन नंबर तीसरा है, if two over eleven is the probability of an event A. ठीक है, मान लीजिए कोई इवेंट ले लेते हैं ए, इसकी probability दी गई है two by eleven. What is the probability of the event not A? हमें निकालनी है नॉट ए की probability. ठीक है, क्या निकालनी है हमें? नॉट ए की probability. नॉट ए को हम लिख सकते हैं, मान लीजिए ए कॉम्प्लीमेंट से लिख सकते हैं। ठीक है, तो नॉट ए को क्या मतलब हो गया, देखिए one minus probability of event A, not A का मतलब हो गया one minus probability of event A. ठीक है, ये है probability of not A which is equal to, इसको लिख सकते हैं probability of A dash one minus two divide by eleven, nine by eleven. ये हमारे पास probability ऑफ नॉट ए आ गई। देखिए कितना इजी क्वेश्चन था। ऐसे क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। हाँ इजी है मानता हूं, लेकिन कई बार जो हम ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चनों की प्रैक्टिस नहीं करते और ऐसे क्वेश्चन ही जो एग्जाम में गलत करके आते हैं। ठीक है, तो ध्यान दीजिए, हम हर क्वेश्चन करेंगे, बिल्कुल इजी भी टिपिकल भी। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर है। देखिए ध्यान दीजिए, there are four man and six women in city, there are four man and six women on city council. If one council member is selected for a committee at random, how likely is that it is a woman? क्या बोल रहा है क्वेश्चन कि वहां पर कितने मैन है? फोर मैन है और वुमन कितनी है? सिक्स वुमन है। In city council if one council member is selected, एक मेंबर हमें सिलेक्ट करना है, वन मेंबर क्या करना है हमें सिलेक्ट करना है। कितने में से देखिए सिक्स प्लस फोर टोटल कितने हो गए, टोटल कितने हो गए, टेन हो गए। ठीक है, अब एक सिलेक्ट करना है हमें तो कॉम्बिनेशन लगेगा। ठीक है, तो एक सिलेक्ट करने का कॉम्बिनेशन क्या आएगा, टेन सी वन। दस में से हमें एक ही सिलेक्ट करना है। ठीक है, अब probability क्या पूछी गई है, probability पूछी गई है कि how likely it is that it is a woman. Probability पूछी गई है कि यह एक आदमी क्या होना चाहिए, औरत होनी चाहिए, वुमन होनी चाहिए। तो कैसे होगा देखिए, औरत सिलेक्ट होनी चाहिए तो कितने में से होगी, सिक्स में से। Six C one divide by total टेन सी वन, ठीक है, सिक्स में से ही औरत सिलेक्ट होगी क्योंकि मैन में से जो हम सिलेक्ट नहीं कर सकते, डिवाइड बाय टोटल इवेंट कितना है ten C one, which is equal to six divide by ten, two three jar six, two five jar ten, which is equal to three by five. Then the probability of woman is equal to three by five. देखिए क्वेश्चन कितना इजी था, बस इसकी स्टेटमेंट थोड़ी सी घुमा कर थी। पहले स्टेटमेंट अच्छे से पढ़नी है, समझना है और देखना है कि कैसे जो है क्वेश्चन को सॉल्व करना है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number five. Given probability of A and probability of B, find A और B. If A and B are mutually exclusive, mutually exclusive का मैंने आपको बताया हुआ है। देखिए क्या है, probability ऑफ ए दी गई है three by five, probability of B क्या है वन बाय फाइव। हमें पता है जब ए और बी म्यूचुअली एक्सक्लूसिव होते हैं तो P of A union B, P A और बी का क्या मतलब होता है, ए यूनियन बी का फार्मूला क्या इसमें रिड्यूस हो जाता है P of A plus P of B में। तो कितना आया three by five plus one by five which is equal to four by five. इसमें यह रिड्यूस क्यों हो गया अभी बताता हूं। हमें पता है देखिए पी ए यूनियन बी क्या होता है, P of A plus P of B minus P of A intersection B. ठीक है, ये हमारे पास इसका फार्मूला होता है। ये इसमें रिड्यूस क्यों हुआ, क्योंकि हमें दिया गया है ए और बी क्या है म्यूचुअली एक्सक्लूसिव। जब म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मतलब क्या हुआ कि ए इंटरसेक्शन बी किसके बराबर होगा, फाइव के बराबर होगा। जब probability निकालते हैं हम A intersection B which is equal to probability of phi, तो probability ऑफ फाइव क्या होती है, हमेशा जीरो होती है। जब यहां पर जीरो पुट किया, माइनस जीरो आया, माइनस जीरो आया इस वैल्यू का कोई मतलब नहीं रह जाता। यह फॉर्मूला हमारे पास P of A plus P of B में क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। नहीं तो अदरवाइज यहां पर क्या आएगा, माइनस जीरो कर दीजिए, माइनस जीरो, क्या फर्क पड़ा। ठीक है, तो देखिए यहां से जो है क्वेश्चन अराइज हो सकता है। इस तरह के क्वेश्चन जो है एग्जाम में जनरली पूछे जाते हैं, तो आपको जो है इनके अच्छे से समझ होनी चाहिए। आई होप मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे। अगर मेरा पढ़ाया गया आपको अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।